In this example, a motorboat starting from rest on a lake accelerates in a straight line at a constant rate of 3 meter per second square for 8 seconds. How far does the boat travel during this time? तो यहाँ देखें, सबसे पहले आपको सिचुएशन यहाँ पे ड्रा करनी है। बार बार मैं एक ही चीज रिपीट करता हूँ कि आपको फिजिकल सिचुएशन को जो जो उसने डेटा आपको दिया हुआ है वो यहाँ पे ड्रा करना है। सबसे पहले क्या बोल रहा है, बोट क्या कहाँ से स्टार्ट हो रही है, रेस्ट से। तो रेस्ट से स्टार्ट हो रही है तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी, जो उसकी इनिशियल वेलोसिटी होगी इसको हम u लेते हैं, वो कितनी होगी, जीरो। और क्या बोल रहा है, एक्सेलरेट हो रही है स्ट्रेट लाइन में और कांस्टेंट रेट से हो रही है। यहाँ पे आपके पास एक्सेलरेशन है वो क्या है, कांस्टेंट, एक्सेलरेशन चेंज नहीं हो रही। और कितनी वैल्यू है उसकी, उसकी वैल्यू है थ्री मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और ये जो Motion है, ये Motion हो रहा है स्ट्रेट लाइन में। Motion क्या है, स्ट्रेट लाइन में। और यहाँ पे आपके पास टाइम गिवन है एट सेकेंड, टाइम एट सेकेंड है। आपको क्या निकालना है, डिस्टेंस एस आपको निकालना है। तो यहाँ अगर आप लोग ध्यान दें तो यहाँ पे आपके पास जो Motion है एक तो स्ट्रेट लाइन में है, Motion स्ट्रेट लाइन में है और एक्सेलरेशन क्या है, कांस्टेंट। जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट होती है और Motion स्ट्रेट लाइन में होता है तो उस केस में आप लोग यहाँ पे स्पीड की इक्वेशन यूज कर सकते हैं। जो आपके पास तीन स्पीड्स की इक्वेशन है वो आप यूज कर सकते हैं। तो इस केस में तो आपको क्या बोल रहा है, वो डिस्टेंस निकालने को बोल रहा है, तो डिस्टेंस आपको सेकंड इक्वेशन से मिल जाएगा। S is equal to U T plus one by two A T square. अब इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो है और टाइम कितना है eight plus one by two acceleration है थ्री और टाइम है एट का स्क्वायर। तो बच्चे एस आपके पास आ गया, ये तो जीरो हो गई टर्म, ये हो गया one by two three multiplied by eight multiplied by eight, two one ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट। तो ये आप इसको मल्टीप्लाई करोगे आप लोग तो ये बन रहा है आपके पास ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर को जब फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आपके पास आ जाएगा नाइन्टी सिक्स मीटर। ये आपका आंसर आ गया। बस आपने ध्यान देना है कि अगर Motion स्ट्रेट लाइन में है, क्योंकि अगर ऐसे आपको डिस्टेंस निकालना होता, अगर आपको ऐसे डिस्टेंस निकालना होता तो आपको कैसे मिलता है, वेलोसिटी इनटू टाइम करके, है ना, क्योंकि हमारे पास होती है वेलोसिटी, वेलोसिटी होती है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो अगर डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस निकालना है तो वेलोसिटी इनटू टाइम मिलेगा। मगर यहाँ पे एक्सेलरेशन दी हुई है और Motion स्ट्रेट लाइन में, तो स्पीड की इक्वेशन से आपको डिस्टेंस मिलेगा। इस चीज का आपको ध्यान देना है।